नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, श्रीमद् भागवत गीता में भगवान श्री कृष्ण ने इंसान की बर्बादी के तीन ही कारण बताए थे। मनुष्य की बर्बादी के ये कारण आज भी सटीक हैं। दोस्तों, कहते हैं मनुष्य यदि अपनी बर्बादी के कारण को जान जाए तो वह अपने जीवन को सुख में बना सकता है। गीता में भगवान श्री कृष्ण ने बर्बादी के इन तीन कारणों पर विशेष बल दिया है। दोस्तों, भागवत गीता के बताए गए मनुष्य की बर्बादी के ये तीन कारण आज हर मनुष्य को जानना चाहिए। दोस्तों, या कोई मैं नहीं बता रहा, बल्कि गीता में ऐसा वर्णन मिलता है। क्या आप जानते हैं कि मनुष्य की बर्बादी के तीन कारण कौन-कौन से हैं? दोस्तों, यदि नहीं जानते हैं तो हम आज के वीडियो में इसे एक कहानी के आधार पर आपको बताने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखना और अच्छी तरह से समझना। पसंद आए तो इसे लाइक भी करना। रोजाना इसी प्रकार के आध्यात्मिक वीडियो देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करना। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं इस कहानी के माध्यम से मनुष्य की बर्बादी के आखिर क्या कारण है। दोस्तों, प्राचीन काल में एक शाही परिवार में एक लड़के का जन्म हुआ। कम उम्र में ही शाही ठाट से दूर गुरुकुल में वो भेज दिया गया। गुरुकुल में यह बालक सबसे होनहार था। उसने वेदों और शास्त्रों का अध्ययन किया। गुरुकुल में अभी उसकी शिक्षा समाप्त भी नहीं हुई थी कि उसके माता-पिता और सभी भाई-बहन प्राकृतिक आपदा में मारे गए। दोस्तों, शिक्षा समाप्त करने के बाद इस बालक ने प्रण लिया कि उसका सारा जीवन लोगों की भलाई में ही बीतेगा। अब इस सन्यासी ने अपनी सारी महत्वाकांक्षा त्याग दी। वह संसारिक वस्तुओं को छोड़कर हिमालय के जंगलों में चला गया। उसने लंबे समय तक तपस्या की। धीरे-धीरे इस सन्यासी की चर्चा सभी जगह होने लगी। दोस्तों, उस राज्य का राजा बहुत ही क्रूर व्यक्ति था। राजा ने सन्यासी से भेंट करने की ठानी, जिसके बाद राजा उस सन्यासी से इतना प्रभावित हुआ कि उसने अच्छाई की राह पर चलने की ठान ली। राजा मन ही मन सोचने लगा, अगर ये सन्यासी मुझे चंद मिनटों में ही इतना कुछ बदल सकता है तो यदि मेरे पास रहने लगे तो मेरी जिंदगी ही बदल जाएगी। इसके बाद राजा ने सन्यासी से अपने साथ चलने का आग्रह किया। सन्यासी इसके लिए मान गए और राजा उन्हें साथ लेकर महल में चला गया। वहां राजा ने सन्यासी को शाही कमरे में भोजन करवाया।
दोस्तों, सन्यासी ने राजा का धन्यवाद किया और जाने की आज्ञा मांगी, जिस पर राजा ने कहा, आप हमारे बगीचे में हमेशा के लिए रह सकते हैं। सन्यासी ने राजा के प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया। बगीचे में सन्यासी के लिए एक कुटिया बना दी गई। राजा ने भी सन्यासी की खूब सेवा की। दोस्तों, कुछ समय बाद अचानक राजा और रानी अपने पड़ोस के राज्य में चले गए। साथ ही एक सेवादार को सन्यासी की सेवा के लिए बोल गए, लेकिन सेवादार बीमार पड़ गया और अगले दिन से आया ही नहीं। ऐसे में सन्यासी को कोई भोजन देने वाला भी नहीं था। कुछ दिनों बाद जब राजा वापस आए तो सन्यासी ने राजा को बहुत डांटा। राजा ने सन्यासी से क्षमा मांगी और फिर सब कुछ ठीक हो गया। दोस्तों, इस बार राजा ने रानी को आदेश दिया कि जब तक वह आते नहीं हैं, तब तक सन्यासी को किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होनी चाहिए, जिसके बाद रानी हर रोज भोजन पकाकर सन्यासी को भेज देती। एक दिन रानी नहाने के लिए गई और सन्यासी को भोजन देना भूल गई। जब भोजन नहीं आया तो सन्यासी सोच में पड़ गया और वह खुद महल में जाकर देखने लगा। दोस्तों, सन्यासी की नज़र रानी पर पड़ी। उसने रानी की अद्भुत रूप को देखकर चकित रह गया। सन्यासी रानी की सुंदरता को भुला ना सका और उसने खाना पीना छोड़कर अपनी कुटिया में ही पड़ा हुआ था। दोस्तों, जब राजा वापस लौटे तो उसे सन्यासी के हाल का पता लगा। राजा ने जब सन्यासी से ये पूछा, ये सब कैसे हुआ? तो उसने कहा, मैं रानी की अद्भुत सुंदरता का कायल हो गया हूँ। इस पर राजा ने सन्यासी से कहा, आप मेरे महल में चलिए, मैं रानी आपको दे दूँगा। कुछ दिनों के बाद रानी ने उस सन्यासी से कहा, आप क्या थे और क्या हो गए? आज आप वासना के कारण मेरे गुलाम हो गए हैं। यह सुनकर सन्यासी को महसूस हुआ कि वो तो एक सन्यासी है। सन्यासी ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा और रानी से कहा, मुझे क्षमा कर दीजिए, मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई है। दोस्तों, इस प्रसंग का सार यह है कि जब इच्छा पूरी नहीं होती है तो क्रोध उत्पन्न होता है और अगर पूरी हो जाए तो लालच बढ़ता है। यही दोस्तों वो तीन कारण हैं जो मनुष्य को बर्बादी की ओर ले जाते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर करिए। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक आप रहिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस। जय हिंद।